पेमस टीवी सीरियल अनुपमा की अगर आप रेगुलर विवर हैं तो देख पा रहे होंगे किस तरह से सीरियल की कहानी में धेड़ सारे हाई बोल्टेज ड्रामी नज़र आ रहे हैं इनी ड्रामों के बीच आपने ये भी देखा होगा कि डॉली बुआ लोट कर आ गई है डॉली बुआ को बुलाने वाले तो तोशू और पाखी ही है लेकिन बुआ के आने से इन दोनों का खेल भी काफी स्यादा प्रिकड़ चुका है अब शो के आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे तोशू होगा बहुत ही ज्यादा परेशान क्योंकि डॉली बुआ ने प्रॉपर्टी में मांग लिया है अपना हक और इन सारी परेशानियों के बीच देखेगी किंजल कि किस तरह से रंग उर चुका है तोशू के चहरे का इसके बाद आप देखेंगे सीरियल की कहानी में ठेड सारे हाई वोल्टेज ड्रामें जहां पर किंजल खोलेगी तोशू के सामने वनराच के असली वारिस का राज को शो के आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे हाई वोल्टेज ड्रामें जहां पर क किंजल बताएगी तोशु को कि उसने कैसे सोच लिया कि सारी प्रॉपर्टी उसे मिल जाएगी उसने कैसे सोच लिया कि सारी प्रॉपर्टी का असली हगदार बनकर वही रह जाएगा जबकि यहां डॉली बुवा आ चुकी है और डॉली बुवा कभी भी तोशु को अपना हि सेगी तोशू पर और इसके बाद ही तोशू से कहेगी कि अब उसकी अक्ल ठेकाने आ जानी चाहिए अब उसे पता चल जाना चाहिए कि जैसा खेल वो खेल वहा है सब कुछ वैसा होने वाला नहीं है अब किंजल की बाती सुनने के बाद तोशू क्या करता है शो की एपिसोड में देखना होगा